आपलं शहर आता स्मार्ट होत आहे, मग तुम्ही कधी स्मार्ट होताय? स्मार्ट न्यूजचे यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा, स्मार्ट बना. नोटिफिकेशनसाठी बेल आयकॉनवर क्लिक करा.
नमस्कार, मैं ओमकार अंगड़ी, स्मार्ट प्लस के आज के समाचार में आपका स्वागत। नजर सबसे पहले सुर्खियों पर। विधान परिषद चुनाव के लिए उत्साहपूर्ण मतदान, शेयर बाजार में बड़ी गिरावट, मास्क और बूस्टर डोज का प्रयोग है कारगर इलाज, जिलाधिकारी ने मतदाताओं के लिए दिखाई तत्परता, नष्ट हुए मंदिरों के पुनर्निर्माण के लिए राष्ट्रव्यापी अभियान होगा, प्रकाश हुकेरी ने मतदाताओं को बांटे पैसे, अभय पाटिल का आरोप।
Dream, dream, dream. Dream transform into thoughts and thoughts results in action. We, Arthkota Career Academy, will help you to achieve your dreams with our best and brightest minds. With smart learning techniques, improving your mental ability and smart problem-solving skills, achieve your dreams with academic and competitive exams like NDA, IIT, JEE, NEET, CET, Junior Scientist, NTSC, KVPY, Olympiad, RMS, RIMC, Sainik School, and classes from 6th to 12th standard, State, CBSE, ICSE. Developing high IQ and personal skills with social, emotional, and mental growth. We have our pattern proof winning methodology in all our classroom programs. Grab the opportunity and realize your full academic potential and achieve success even beyond your imagination. Read, lead, succeed with us, Arthkota Career Academy.
अब समाचार विस्तार से। विधान परिषद चुनाव के लिए सोमवार को बेलगाम शहर और उसके आसपास के इलाकों में उत्साहजनक मतदान हुआ। शहर में बने मतदान केंद्रों पर पहुंचकर शिक्षक और स्नातक मतदान करने पहुंचे। शहर में गणपत गली और शाहपुर में चिंतामण राव कॉलेज में मतदान केंद्र बनाया गया था। सुबह से मतदाताओं की कतार लगी हुई थी। विश्वेश्वरैया नगर में बने मतदान केंद्र पर भी मतदाताओं में उत्साह दिखने को मिला। इन उम्मीदवारों के भाग्य पर अब सोमवार को ताला लगा है, क्योंकि राजनीतिक दलों ने इस चुनाव को प्रतिष्ठा का बना दिया है। इस चुनाव के लिए वोटों की गिनती 15 तारीख को होगी और नतीजे का इंतजार करना होगा। जिला कलेक्टर नितेश पाटिल और जिला पुलिस प्रमुख लक्ष्मण निम्बर्गी ने मतदान केंद्रों का दौरा किया और व्यवस्थाओं का जायजा लिया। कोरोना की पृष्ठभूमि में मतदान केंद्र पर मास्क और सामाजिक दूरी का पालन किया गया है। मतदान केंद्र पर सोशल डिस्टेंस के आधार पर वोटिंग की जा रही है और मार्किंग भी की गई है। मतदान सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक होगा। बेलगाम, बागलकोट और बीजापुर कर्नाटक के उत्तर पश्चिमी स्नातक और शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र के 3 जिले हैं। शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र में भाजपा के अरुण शाहपुर, कांग्रेस के प्रकाश हुक्केरी और बाकी निर्दलीय उम्मीदवार के बीच त्रिकोणीय मुकाबला है। शेयर बाजार में बड़ी गिरावट। सोमवार को भारतीय शेयर बाजार की शुरुआत बड़ी गिरावट के साथ हुई है। संयुक्त राज्य अमेरिका में बढ़ती मुद्रास्फीति के कारण दुनिया भर के पूंजी बाजारों में भारी गिरावट आई है, जिसमें फेडरल रिजर्व की ओर से ब्याज दरों में तेज वृद्धि की चिंता है। नतीजतन घरेलू पूंजी बाजार में सेंसेक्स 1450 अंकों की गिरावट के साथ बंद हुआ। निफ्टी 15,800 से नीचे गिर गया। नतीजतन निवेशकों को 5 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। ये 1981 के बाद से उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में सबसे बड़ी वृद्धि है। सेंसेक्स फिलहाल 1450 अंक नीचे 52,850 पर है। व्यापक आधार वाला नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स निफ्टी सोमवार सुबह करीब 400 अंक गिरकर 15,800 पर आ गया। निफ्टी पर बैंकों और वित्तीय सूचकांकों में 2.5% से ज़्यादा की गिरावट आई है। IT index में करीब 3%, ऑटो इंडेक्स में करीब 2% और रियल्टी इंडेक्स में 2.5% से ज़्यादा की गिरावट आई। आज सबसे बड़े नुकसान में बजाज ट्विंस, भारतीय state bank, Indus India bank, Kotak bank, HDFC और इम्फी थे। मास्क और बूस्टर डोज का प्रयोग है कारगर इलाज। देश में इस समय कोरोना मरीजों की संख्या में जो इजाफा हो रहा है वो कोई नई लहर नहीं है, इसलिए नागरिकों को इससे डरना नहीं चाहिए, बल्कि नए संक्रमण के लिए मास्क और बूस्टर डोज का प्रयोग कारगर उपाय होगा, इस स्वास्थ्य विशेषज्ञों द्वारा समझाया गया है। रोगियों की संख्या में वृद्धि मास्क के बड़े पैमाने पर उपयोग और कम वैक्सीन बूस्टर खुराक के कारण हुई है। विशेषज्ञों का यह भी कहना है कि बैठक, पर्यटन, यात्रा, आर्थिक और व्यावसायिक गतिविधियों के कारण वायरस के मामले बढ़े हैं। प्रसिद्ध विषाणु विज्ञानी टी जैकब जॉन ने कहा कि वर्तमान में मरीजों की संख्या में वृद्धि हर जगह एक समान नहीं है, ये धीमी गति से बढ़ रही है। कुछ राज्यों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, लेकिन ये अन्य राज्यों में नहीं देखा जाता है। ये वृद्धि बड़े शहरों में देखी जा रही है।
जिलाधिकारी ने मतदाताओं के लिए दिखाई तत्परता। बेलगाम शहर में आज सुबह उत्तर पश्चिमी शिक्षक और स्नातक निर्वाचन क्षेत्र के लिए मतदान शुरू हो गया। जिलाधिकारी नितेश पाटिल ने स्वयं विश्वेश्वरैया नगर के एक मतदान केंद्र पर मतदाताओं के लिए डेस्क लगाई। बेलगाम के विश्वेश्वरैया नगर के एक सरकारी स्कूल में बने मतदान केंद्र पर शिक्षक एवं स्नातक निर्वाचन क्षेत्र के लिए मतदान शुरू हो गया। इस स्थान पर मतदाता वोट डालने के लिए कतार में खड़े थे। उस समय जिलाधिकारी नितेश पाटिल ने केंद्र का दौरा कर मतदान प्रक्रिया का निरीक्षण किया। इस दौरान मतदाताओं को बैठने में दिक्कत हो रही थी, इसलिए जिलाधिकारी ने मतदाताओं को बैठने की व्यवस्था करने का निर्देश दिया। जिला कलेक्टर ने खुद स्कूल की कक्षा से एक डेस्क लाकर मतदाताओं के बैठने की व्यवस्था की। मतदाताओं ने जिलाधिकारी के कार्य की सराहना की। नष्ट हुए मंदिरों के पुनर्निर्माण के लिए राष्ट्रव्यापी अभियान होगा। भारत स्वतंत्र हो गया, लेकिन प्राचीन हिंदू मंदिर विदेशी गुलामी में बने रहे। नतीजतः कई मंदिरों को नष्ट कर दिया गया था। सभी मंदिर संगठनों, भक्तों, पुजारियों और हिंदू समर्थक संगठनों ने आक्रमणकारियों द्वारा नष्ट किए गए मंदिरों के पुनर्निर्माण के लिए एक राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू करने का फैसला किया। गोवा में 10वें अखिल भारतीय हिंदू राष्ट्र सम्मेलन के दूसरे दिन हुई चर्चा के दौरान अधिवक्ताओं ने यह निर्णय लिया। गोमांतक के लोगों द्वारा श्री रामनाथ देवस्थान के विद्याधिराज हॉल में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में अपील की गई थी कि इस लड़ाई के सबूत उन्हें हिंदू जनजागृति समिति को उपलब्ध कराएं। इस मौके पर सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट विष्णु शंकर जैन, वाराणसी के एडवोकेट मदन मोहन यादव, गोवा भारत माता की जय एसोसिएशन के डायरेक्टर सुभाष वेलिंगकर और गोवा टेम्पल फेडरेशन के सचिव जयेश मौजूद थे। हिंदू जनजागृति समिति के राष्ट्रीय प्रवक्ता रमेश शिंदे उपस्थित थे। प्रकाश हुक्केरी ने मतदाताओं को बांटे पैसे, अभय पाटिल का आरोप। स्नातक और शिक्षक निर्वाचन क्षेत्रों के लिए मतदान सोमवार से शुरू हो गया। बेलगाम दक्षिण के विधायक का आरोप है कि कांग्रेस प्रत्याशी प्रकाश हुक्केरी के कार्यकर्ताओं ने इस चुनाव में मतदान के लिए रविवार शाम बीजापुर में मतदाताओं को पैसे बांटे हैं। ऐसा आरोप विधायक अभय पाटिल ने किया है। रुपए बांटते हुए कार्यकर्ताओं के पास से 17 लाख रुपए जब्त किए गए। ये जानकारी रिटर्निंग ऑफिसर और क्षेत्रीय आयुक्त अमलान आदित्य विश्वास ने दी। बीजापुर में कार्यकर्ता कार से वोटरों को पैसे बांटने गए थे। पुलिस की छापेमारी के बाद कार से 10,000 रुपये बरामद हुए। कुल राशि 17 लाख रुपए थी। पुलिस ने कार सहित राशि को जब्त कर लिया है और थाने में मामला दर्ज कर लिया है। इस बुलेटिन में वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का। देखते रहिए स्मार्ट प्लस।
जले दीप अंगना में होगी रोशन दुनिया, पलकों तले छा जाए चांद तारों का साया।
रंगोली में खिले रंग खुशियों के भी तराने, तन मन झिलमिल जाए हर पल होंगे सुहाने।
ये अटूट बंधन खिले हर आशियाना, रंग वस्त्रों का खजाना, मन भाए आराधना। रंग वस्त्रों का खजाना, मन भाए आराधना। आराधना, मारुति गली, बेलगाम। मन भाए आराधना।
बेलगाम वासियों के पसंद में उतरा Udaan bar and restaurant. Social distancing का ख्याल रखते हुए हमारा स्टाफ देता है बेहतरीन सर्विस का विश्वास। यहां है पार्टी और फंक्शन के लिए 3 आलीशान हॉल, कॉर्पोरेट डिनर मीटिंग के लिए 3 अलग कक्ष, आईपीएल मैच देखने के लिए 3 बड़े स्क्रीन की विशेष सुविधा। इसके साथ ही साफ सुथरा किचन, जहां हमारा वेल क्वालिफाइड स्टाफ देता है क्वालिटी और हाइजीनिक फूड की गारंटी। तो फिर खाने की हो बात तो आना परिवार के साथ। Udaan bar and restaurant, Lingaraj college के पास, Belagavi. Phone 0831 2435777।
Break के बाद फिर से आपका स्वागत। बढ़ते हैं अगले समाचार की ओर। आजकल की शादियों में वाहनों की फौज, जोरदार डीजे और नशे में धुत युवकों की तस्वीर दिखाई देती है। ग्रामीण क्षेत्र भी इससे अछूते नहीं है। ये दुखद है कि शहर से सबक लेकर ग्रामीण इलाकों में शादियों की रस्में बढ़ रही है। हालांकि एल्लूर के किसान परिवार से आए नितेश चौगुले ने अपनी शादी के दिन एक अलग छाप छोड़ी। इसकी चर्चा सिर्फ बेलगाम तालुका में हो रही है। नितेश को अपने किसान होने पर गर्व है, इसलिए उन्होंने दुल्हन लाने के लिए 11 जून को बैलगाड़ी से बारात निकाली। यहाँ के किसानों के लिए और ग्रामीण इलाकों में हर जगह ये शादी आकर्षण का विषय बन गई है। चौगुले परिवार ने इस अनूठी अवधारणा के माध्यम से पुरानी परंपरा को संरक्षित करने का प्रयास किया है। एक किसान का बेटा दूल्हा बैलगाड़ी में सवार होकर शादी के मंडप तक पहुंचा। महंगाई के मौजूदा दौर में इस पहल को काबिले तारीफ बताया जा रहा है। आज भी आधुनिकता और फैशन की दौड़ में नितिन और आशा ने पुरानी परंपरा को कायम रखते हुए समाज के लिए अनुकरणीय आदर्श स्थापित किया है। ऑपरेशन मदद और अन्य संगठनों से राजहंसगढ़ क्षेत्र में पौधारोपण। ऑपरेशन मदद, इनरव्हील क्लब, मजदूर नवनिर्माण संघ, वन विभाग, सुलगे ग्राम पंचायत ने राजहंसगढ़ और जाम्बोटी क्षेत्रों में पौधे लगाए। इस अभियान में जामुन, सीताफल, इमली, साफा, करंज, आम, वड, पीपल और उम्बेर के पौधे लगाए गए। इस दौरान इनरव्हील क्लब के अध्यक्ष सुषमा शेट्टी, डॉक्टर सविता कद्दू, लता कित्तूर, सुनीता हणमशेठ, ममता जैन, स्वाति कुलकर्णी, सपना काजगर, प्रशांत बिरजे, अनिकेत पाटिल, ओमकार पाटिल और राहुल पाटिल उपस्थित थे। एल्लूर ग्राम पंचायत अध्यक्ष सतीश पाटिल को इस वृक्षारोपण कार्यक्रम में बहुमूल्य सहयोग मिला।
वट पूर्णिमा के स्वागत के लिए तैयार शहर। भारतीय हिंदू संस्कृति में अद्वितीय महत्व रखने वाले वट पूर्णिमा का पर्व मंगलवार को मनाया जा रहा है। महिलाओं के लिए इस पर्व का विशेष महत्व है, इसलिए बाजार में पूजा सामग्री खरीदने के लिए महिलाओं का उत्साह काफ़ी अधिक रहा। शहर के मध्य भाग में गणपत गली, समादेवी गली, केलकर बाग, शाहपुर के खड़े बाजार, तिलकवाड़ी और अनगोल इलाके में पूजा का सामान बिक रहा था। पूजन अनुष्ठान के लिए आवश्यक आम, केला और अन्य फलों की बिक्री को भी अच्छी प्रतिक्रिया मिली। फेसबुक फ्रेंड सर्कल से एक ज़रूरतमंद परिवार की मदद। जन्म के समय किडनी की बीमारी से पीड़ित एक वर्षीय प्रवीण सोलंखे के इलाज के लिए मदद मांगी गई थी। इसका संज्ञान लेते हुए शहर में फेसबुक फ्रेंड सर्कल के मुखिया संतोष दरेकर और राहुल देशपांडे ने मदद की। राहुल देशपांडे ने खुद 10,000 रुपये जमा किए। रविवार पेठ में सम्राट ट्रेडर्स के सम्राट पाटिल ने सोलंके परिवार को एक महीने के लिए पर्याप्त अनाज देकर मदद का हाथ बढ़ाया है। वेदांत फाउंडेशन के अध्यक्ष सतीश पाटिल ने आसानी से परिवार के बारे में पूछताछ की और प्रवीण की बीमारी के बारे में पता चला। उन्होंने ये जानकारी फेसबुक फ्रेंड सर्कल के प्रमुख संतोष दरेकर और छावनी बोर्ड मराठी प्राथमिक विद्यालय के प्रधानाध्यापक प्रशांत बिरजे को दी। RD football अकादमी के संस्थापक राहुल देशपांडे ने तुरंत इलाज के लिए 10,000 का दान दिया। स्कूलों में मास्क अनिवार्य का आदेश। राज्य में 16 मई से प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल शुरू हो गए हैं। पिछले कुछ दिनों से भीड़ भाड़ वाले जगहों पर मास्क का इस्तेमाल मजबूर हो गया है, क्योंकि राज्य के कुछ हिस्सों में कोरोना का प्रभाव बढ़ रहा है। इसे स्कूलों कॉलेजों में लागू किया जाए। शिक्षा विभाग ने इसके लिए छात्रों और शिक्षकों को स्कूलों में मास्क का उपयोग करने का आदेश दिया है। देश में एक बार फिर कोरोना के मरीज बढ़ते जा रहे हैं, इसलिए सरकार ने फिर से नकाब उतार दिया है। राज्य सरकार ने शुक्रवार को एक आदेश जारी कर सार्वजनिक स्थानों पर मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया। इसलिए प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालय के छात्रों के लिए मास्क पहनना अनिवार्य है। इनरव्हील क्लब से चिड़िया बचाओ अभियान। विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर इनरव्हील क्लब की ओर से कैंप में छावनी बोर्ड मराठी प्राथमिक विद्यालय में चिड़िया बचाओ अभियान का आयोजन किया गया। कोल्हापुर में चिड़िया बचाओ अभियान एक ऐसा संगठन है जो बच्चों को पर्यावरण के महत्व के साथ साथ मानव जीवन में स्थानीय जानवरों और पक्षियों के स्थान के बारे में शिक्षित करने और कम उम्र से ही उनके पालन पोषण के लिए जागरूकता पैदा करने का काम करता है। इस संस्था के अमृता ओतारी ने चिड़िया बचाओ पर्यावरण बचाओ पर मार्गदर्शन दिया। चिड़िया बचाओ विषय पर निबंध और ड्राइंग प्रतियोगिता में सफल छात्रों को पुरस्कार दिए गए। क्लब की ओर से लता कित्तूर ने स्कूल का दौरा किया। कार्यक्रम की शुरुआत दीप प्रज्वलित कर की गई। क्लब के अध्यक्ष डॉक्टर सुषमा शेट्टी ने स्वागत किया। संचालन नेहा पंडित ने किया। धन्यवाद सचिव सविता कद्दू ने किया। IPL प्रसारण अधिकारों के लिए प्रति मैच 100 करोड़ रुपए से अधिक। इंडियन प्रीमियर लीग 20 क्रिकेट के अगले 5 सत्रों के प्रसारण अधिकारों की ई नीलामी के पहले दिन टीवी और डिजिटल मीडिया के मैचों की संख्या 100 करोड़ रुपए से अधिक हो गई। दूसरे शब्दों में प्रसारण अधिकारों के लिए बोली कुल 43,050 करोड़ रुपए हो गई है।
अवनी ने दूसरा स्वर्ण पदक जीता। भारत की युवा पैरानॉर्मल अवनी लेखर ने फ्रांस में world para games shooting championship में लगातार दूसरा गोल्ड मेडल हासिल किया है। अवनी ने 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन HH1 group में महिलाओं के R8 group में गोल्ड जीता। Youth world weightlifting championship, Bharat ने जीते 2 सिल्वर मेडल। भारतीय भारोत्तोलक आकांक्षा व्यवहारे और विजय प्रजापति ने रविवार को क्रमशः महिला और पुरुष विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीते। मैक्सिको में शुरू हुई प्रतियोगिता के पहले दिन आकांक्षा ने कुल 127 किलोग्राम का भार उठाया, जबकि विजय 175 किलोग्राम भार के साथ दूसरे स्थान पर रहा। फाइनल मैच में हांगकांग को हराने का आत्मविश्वास सुनील छेत्री। घर में खेलते हुए हमें दर्शकों का पूरा समर्थन है, भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान सुनील छेत्री ने कहा। लगातार 2 मैच जीतने से हमारा आत्मविश्वास बढ़ा है और हमें फाइनल में हांगकांग को हराने का भरोसा है। भारत ने शनिवार को एशिया कप क्वालिफायर में अफगानिस्तान को 2-1 से हराया था। इससे पहले भारत ने पहले मैच में कंबोडिया को 2-0 से हराया था। इसी के साथ स्मार्ट प्लस के आज के समाचार समाप्त हुए। धन्यवाद।